Hello everyone welcome back to my channel कैसे हैं आप सब? I hope you all are doing good और आज मैं आपके साथ ये मेकअप वीडियो शेयर करने जा रही हूँ, जो मैंने स्पेशली रमज़ान ईद के लिए बनाया है। आप इसे पार्टी वेयर के लिए भी कैरी आउट कर सकते हो और मैंने इसे कैसे क्रिएट किया है, जल्दी से आप देखते हैं।
यहाँ पे कुकुम्बर का ग्लो टोनर यूज़ कर रही हूँ। आप कोई भी टोनर यूज़ कर सकते हो, आपके पोर्स को मिनिमाइज़ करता है। और मैं यहाँ पे प्राइमर की जगह एलोवेरा जेल लगा रही हूँ, स्किन काफ़ी हाइड्रेटिंग रहती है। यहाँ पे मैं गुड वाइब्स का तेल ऑयल लिया था, बट मैंने उसे अप्लाई नहीं किया। अगर आपका रफ स्किन है तो आप यूज़ करिएगा। और यहाँ पे एन वाई बे का मैंने कंसीलर लगाया, जो ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से मैं यहाँ पे इसे ब्लेंड कर रही हूँ। मैं यहाँ पे फेस पाउडर यूज़ कर रही हूँ, आप अपने पसंद का कोई भी फेस पाउडर यूज़ कर सकते हो। और इसे अपने आई को ना पूरा सेट कर लो, ताकि आपका आई मेकअप जो है ना बिल्कुल फ्लॉरेस हो, आपकी स्किन का जो टोन है ना बिल्कुल इवन लगे। और यहाँ पे मैं टेप यूज़ कर रही हूँ, अगर आप बिगनर हो ना तो टेप काफ़ी हेल्पफुल होगी आपके लिए। और लिंक के लिए मैं यहाँ पे सिंपल से एडीएस का आईब्रो पेंसिल यूज़ कर रही हूँ और स्पूली की हेल्प से पहले इसे सेट कर ले रही हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे अपने आईब्रो को फिल कर रही हूँ। आपको अगर कुछ दूसरा चीज़ है आपके पास तो आप उसके हेल्प से भी कर सकते हो, मुझे ईजी लगता है इसलिए मैं इसी से करती हूँ। और मैं यहाँ पे हेटेड विथ लव का पैलेट यूज़ कर रही हूँ, इसमें से मैं दो कलर पिक कर रही हूँ और एंगल ब्रश के हेल्प से मैं इसे लगा रही हूँ। मैं यहाँ पे पहला कलर मेरा पार्टी ओवर है और दूसरा कलर मेरा अर्थ कलर है। अब मैं यहाँ पे अपने ट्रांजिशन कलर को चूज़ कर रही हूँ और ऊपर में लगा रही हूँ। आपका जहाँ पर भी आई आपके आँख बंद होते हैं ना, वहाँ पे जो आपकी लाइनिंग आ जाती है वो अपने आईलिड के एरिया को छोड़ के ऊपर ट्रांजेक्शन जो आपका बनता है ना क्रीज लाइन, वहाँ पर आपको इसे अप्लाई करना, थोड़ा सा ऊपर करिएगा ताकि आपका आईज़ ना बड़ा बड़ा दिखेगा उस तरह से। इस तरह से मैं अप्लाई कर रही हूँ और एक साफ ब्रश लेके मैंने फिर से इसे अप्लाई किया। अब मैं दूसरा कलर को यहाँ पे प्लेस कर रही हूँ, ये अर्थ कलर है। अब इस कलर को मैं दूसरे ब्रश के हेल्प से ना यहाँ पे लगा रही हूँ। आप देखो इस तरह से धीरे धीरे आप पूरा अगर वीडियो देखते हो ना तो आप भी धीरे धीरे ऐसा फ्लॉरेस मेकअप कर पाओगे। और इस तरह से मैंने इसे ब्लेंड करना स्टार्ट किया और इसे बहुत ज़्यादा कलर मत लीजिएगा, पहले थोड़ा थोड़ा कलर लीजिएगा ताकि आप ना ब्लेंड आसानी से कर सको। उसके बाद फिर से मैं दूसरा पार्टी ओवर कलर यूज़ कर रही हूँ और एंगल ब्रश के हेल्प से मैं फिर से अपने ट्रांजिशन कलर को ना अच्छे से प्लेस कर रही हूँ। अब मैं यहाँ पे मैंने मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ, आपके पास जो भी कंसीलर आप कर सकते हैं। ये एक छोटा फ्लैट ब्रश है मेरा, इससे मैं यहाँ पे प्लेस कर रही हूँ कि छोटा फ्लैट ब्रश जो रहता है ना वो काफ़ी हेल्पफुल होता है, अच्छे से आप ना कर सकते हो। अगर आप बिगनर हो ना तो ये ब्रश से काफ़ी अच्छे से हेल्प से आप कर सकते हो। इसके बाद मैं फिर बड़े ब्रश से ऊपर जो मेरा ट्रांजिशन कलर जहाँ पे लगा है ना मैं फिर उसे सेट करूँगी, काफ़ी हेल्पफुल होता है। अब मैं यहाँ पे बड़े वाले ब्रश से ना ऊपर में पूरा अच्छे से सेट करी, क्योंकि वो जो छोटे वाला ब्रश था ना उससे बहुत सारा जगह अच्छे से सेट नहीं हो पाया। और इससे ना आप बिल्कुल इवनली अच्छे से सेट कर पाओगे। और अगर पास ज़्यादा ब्रश नहीं है ना तो आप क्या करना ना कि छोटे ब्रश को ही अच्छे से धीरे धीरे यहाँ पे प्लेस करना तो आप कर पाओगे अच्छे से।
इस तरह से मेरा दोनों तरफ़ लग गया है और इसे पाउडर से ना फिर सेट कर लीजिएगा ताकि आपका अच्छा लगे। इस तरह से दोनों आँख का मेरा आधा मेकअप कंप्लीट हो गया, भूतनी लग रही होंगी अभी मैं, बट अभी मेकअप बाकी है। अब मैं फिर से फ्लैट ब्रश लेके यहाँ पे ब्लैक कलर ले रही हूँ ताकि मैं अपने आउटर वी को क्रिएट कर पाऊँ। आपको अगर दूसरा कलर पसंद हो ना, मैंने इस आउटफिट का मुझे ड्रेस पहनना था ना, इसलिए मैंने इस कलर को पिक किया। आपको अगर कोई दूसरा कलर का आउटफिट पहनना है ना तो आप उस कलर को बस चेंज कर सकते हो। यहाँ पे मैं ब्लैक कलर को प्लेस कर रही हूँ तो इनर साइड में मैं थोड़ा सा ब्लेंड कर रही हूँ। और इसके साथ मैंने यहाँ पे एक और कलर को प्लेस किया ब्लैक के साथ। पार्टी ओवर कलर जो मैंने सबसे पहले लगाया था ना, उस कलर को मैं यहाँ पे इसके साथ ब्लेंड कर रही हूँ ताकि वो थोड़ा सा ना वो कलर वाइब्रेंट लगे। और दोनों कलर मिक्स लगे, क्योंकि ऐसा ना लगे कि सिर्फ़ एक कलर प्लेस हो गया, क्योंकि मुझे अधिकतर मुझे पार्टी ओवर कलर का ही मुझे I look चाहिए था, इसीलिए मैंने इसे दोनों को ब्लेंड कर दिया ताकि थोड़ा वाइब्रेंट और ज़्यादा अच्छा लगे। अब मैं हुडा ब्यूटी का पैलेट यूज़ कर रही हूँ। इसमें से मैं यहाँ पे रोज़ गोल्ड कलर ले रही हूँ, जो मैं अपने आईलीड पे प्लेस करने वाली हूँ। अपने फिंगर के हेल्प से भी आप कर सकते हो, ब्रश के हेल्प से भी कर सकते हो। इसके साथ साथ मैं यहाँ पे एक कलर और प्लेस कर रही हूँ, जो अगेन मेरा हेटेड विथ लव का है, पिंक कलर का है वो, और वो भी शिमर शेड है एक। आप इस पैलेट से भी ना सारे कलर अवेलेबल है, बहुत अच्छा पैलेट है। आप इसका रिव्यू जाके मेरे चैनल पे देख सकते हैं और काफ़ी अफोर्डेबल है बिगनर के लिए है तो। ये देखिए सर मैंने पिंक कलर को अप्लाई कर लिया एक दूसरे ब्रश के हेल्प से और यहाँ पे मैं एक और कलर यूज़ करने जा रही हूँ जो मेटालिक कलर है, रॉन्जल ब्यूटी का है ये और इसका सेट ज़ीरो टू है। ये एक मेटालिक लिक्विड ग्लिटर कलर है और काफ़ी मतलब ग्लिटर कलर ना बहुत अच्छे लगते हैं। इसका रिव्यू भी मेरे चैनल पर है, आप जाके देख सकते हैं। लिंक दोनों का मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। और इसके साथ साथ ना मैं यहाँ पे शिमर कलर भी यूज़ कर रही हूँ, same related with love palette का। ये देखिए यहाँ पे पिंक कलर मैंने प्लेस किया और ये जब आप लगाते हो ना मेटालिक कलर तो उसमें काफ़ी ज़्यादा आपका लिक्विड फॉर्म में रहता है, इसलिए आपका जो चंकी पार्टिकल्स वाला कलर होता है ना, shimmer colour sorry glitter colour, तो आप उसमें अच्छे से स्टिक हो जाता है वो। देखिए इस तरह से मैं यहाँ पे उसे स्टिक कर दे रही हूँ। और आप ना बार बार आँख को ना ब्लिंक मत करिएगा, क्योंकि वो जो आपका लाइनिंग है ना वो आ जाएगा। आप थोड़ा सा आँख को कोशिश करिएगा कि नीचे रख के आप मेकअप कर सको। और साइड को आप मैं फिर से यहाँ पे मैंने हल्का ब्लैक और सेम पार्टी ओवर कलर को लेके इनर साइड में मैंने इसे लगा दिया ताकि ऐसा ना लगे कि वो सिर्फ प्लेस किया हुआ। इन दोनों को मैंने हल्का सा अपने हाथों से स्मच कर दिया है ताकि दोनों इवनली सुंदर से लगे। अब मैं यहाँ पे अपने टेप को हटा ले रही हूँ। टेप को हटाने के बाद काफ़ी ज़्यादा कलर जो है ना नीचे में गिर गया, इसे मैंने अच्छे से पहले पोंछ लिया है। और मैं यहाँ पे कोकोनट का क्रीम यूज़ कर रही हूँ और मैलियो का मैं यहाँ पे फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ, उसे मैं अच्छे से ब्लेंड कर ले रही हूँ। और इसको ब्लेंड करने के बाद मैं यहाँ पे फिर फेस पाउडर यूज़ कर रही हूँ। आप कोई भी लूज़ पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं अपनी पसंद का हो या अपने पसंद का फेस पाउडर भी यूज़ कर सकते हो। अब काउंटरिंग के लिए मैं ये पैलेट यूज़ कर रही हूँ। मैं आपके पास कोई स्टिक है ना तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हो। इस तरह से मैं यहाँ पे काउंटरिंग करूँ, आपका जो हड्डी रहता है ना उसके नीचे वाला लाइन पे आपका काउंटरिंग इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपके फेस को ना वो पूरा शेप अप कर देता है, क्योंकि फाउंडेशन लगाने से हमारा फेस जो है ना पूरा बराबर हो जाता है। और इस तरह से आप अच्छे से पूरा ब्लेंड कर लीजिए सब तरफ। मैं ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ब्लेंड कर रही हूँ और नोज़ का जो पार्ट है ना मैं उसे हाथ से ही ब्लेंड करती हूँ, क्योंकि वो अच्छे से ब्लेंड हो पाता है। नोज़ काफ़ी शार्प लगती है, आपके फेस भी। आप एक बार काउंटरिंग ना अप्लाई करके देखना, काफ़ी ज़्यादा आपका फेस जो है ना पर शेप अप हो जाता है। अगर आपका डबल चिन है ना तो आपको पता चलेगा कि डिफरेंस क्या है। मेरा तो उतना ज़्यादा है नहीं, बट मैं मुझे करना पसंद है, मुझे नोज़ एरिया में पसंद है क्योंकि मेरी नोज़ उतनी ज़्यादा शार्प है नहीं, थोड़ी शार्प हो जाती है और अच्छी लगती है काफ़ी। यहाँ पे मैं रोज़ गोल्ड पैलेट से सेम रूज़ के लिए रेड कलर को पिक कर रही हूँ। मेरा रूज़ वाला ब्रश ही नहीं मिल रहा था, बट मुझे थोड़ा सा हाथ से ही ब्लेंड करना पड़ा क्योंकि मैं बहुत खोजी, मुझे मिल ही नहीं रहा था, फ़ैन ब्रश से हो नहीं रहा था। तो इस तरह से मैंने हाथ के हेल्प से ही मैंने इसे अच्छे से ब्लेंड कर लिया। आपको पिंक कलर करना है तो आप पिंक भी कर सकते हो। अब यहाँ पे आप चाहो तो आप ऑयल यूज़ करो या वैसलीन, दोनों में से कोई एक चीज़ यूज़ कर लेना, ताकि आप जब भी लिक्विड इल्यूमिनेटर यूज़ कर रहे हो ना हाईलाइटर, तो वो अच्छे से ब्लेंड हो पाता है और काफ़ी सानी सानी सा लुक छोड़ देता है। यहाँ पे जब आप इसे हाथ से ब्लेंड करोगे तो आपको लगेगा काफ़ी ज़्यादा लगे, बट वो जो होता है ना वो धीरे धीरे एब्जॉर्ब कर लेता है। इसे मैं ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से भी अच्छे से मिला दे रही हूँ और उसके बाद ज़्यादा मत मिलाइएगा क्योंकि वो जो धीरे धीरे ना खुद स्किन में एब्जॉर्ब कर लेता है। यहाँ पे मैं Wet n Wild का glow tone sorry glow highlighter use कर रही हूँ। फैन ब्रश के हेल्प से मैंने इसे पूरा इवनली लगा दिया। अब मैं नीचे लोअर लैश लाइन में सेम जो मैंने ट्रांजेक्शन कलर लिया था पार्टी ओवर, उस कलर को और ब्लैक कलर को हल्का सा लेके इन दोनों को स्मच कर रही हूँ नीचे। और नीचे में मैं सेम जो रॉन्जल ब्यूटी का मैंने जो ग्लिटर ऊपर यूज़ किया था ना, मैं उसे लगा रही हूँ। यहाँ पे मैं पर्पल का आईलाइनर मैंने लिया है और उसे मैं आगे मैं अपने इनर कॉर्नर पे अच्छे से उसे पॉइंटेड कर रही हूँ। और यहाँ पे मैं इनर कॉर्नर में हाईलाइट करने के लिए रोज़ गोल्ड पैलेट से मैंने कलर पिक किया है। अब देखो मेरा आई मेकअप, अभी मैं यहाँ पे वाइट काजल अप्लाई करने वाली हूँ और यहाँ पे मैं ग्लिटर लाइनर यूज़ कर रही हूँ। आगे में मैंने वो लाइनर यूज़ किया था, पीछे में मैंने ग्लिटर लाइनर यूज़ किया। अब आज मेरा आई मेकअप कंप्लीट हो गया। मैं यहाँ पे रेड चेरी का आई लैशेज यूज़ कर रही हूँ, मैंने ऑफ कैमरा इसे लगाया।
पसंद आया होगा। और अब आप कैसा रिस्पॉन्स करते हो इस मेकअप वीडियो का देखते हैं, क्योंकि आप लोगों को पता नहीं मेकअप मेरा मेकअप पसंद आता है या नहीं। प्लीज़ आप लोग कमेंट डाउन करके ज़रूर बताइए मुझे, क्योंकि व्यूज़ नहीं आता तो मुझे समझ में ही नहीं आता है कि मैंने अच्छा किया है कि ख़राब है कि क्या, मुझे कुछ समझ में नहीं आता है। अब मैं आप लोग का कमेंट का वेट करूँगी ताकि आप लोग मुझे क्या रिस्पॉन्स देते हैं उससे मुझे पता चलेगा।
और ऐसे और भी बहुत सारे वीडियो देखने के लिए मुझसे कनेक्टेड रहो। और मुझसे कनेक्ट रहने के लिए you have to do only one thing that you have to subscribe my channel. और यहाँ पे मेरा इंस्टा आईडी मेंशन है, अगर आप चाहो तो मुझे वहाँ भी फॉलो कर सकते हो और डीएम कर सकते हो। अगर कोई और आई शेडो या कलर आई मेकअप चाहिए, कोई और भी तरह का मेकअप चाहिए तो आप उस मुझे कमेंट डाउन कर सकते हो या फिर वहाँ पे डीएम भी कर सकते हो। या आपको अगर कोई भी प्रॉब्लम है फेस से रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट डाउन कर सकते हैं। अगर मुझे पता होगा तो definitely love to share with you all guys. Bye, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।